आपने जमकर कैम्पेनिंग की है तो आपको कहीं पर लगा कि बीजेपी के खिलाफ कोई एंटी इंकम्बंसी सेंटिमेंट या कुछ ऐसे वेव कुछ लगा आपको? वैसे चुनाओ घोसित होने के बाद मैं किसी राज्य का दोरा नहीं कर पाया हूँ किकी इलेक्शन कमिशन ने कुछ मर्यादाइं रखी थी और मेरा प्रयास रहता है कि मैं मर्यादाओं का पालन करूँ लेकिन वर्चुएली मुझे बीच वीच में कारकरताओं से बात्चित क ने कामस्व मिला है कि मैं मर्यादाओं का पालन करूँ चुनाओं का समय हो या नहों भारतिय जनता पार्टी संगठन में हो या सरकार में हो हम हमेशा जनता जनादन की सेवा में लगे रहते हैं और जब सरकार में होते हैं तो बहुत अधिक तीवरता से अधिक विस्तार से सबका साथ सबका विकाज इस मूल मंत्र को ले करके जी जान से जूटे रहते हैं और मैं इस चुनाव में भी सभी राज्यों में देख रहा हूं कि भारतिय जनता पार्टी के प्रती लहर है भारी मुहमत से भारतिय जनता पार्टी जीतेगी और भारतिय जनता पार्टी को सेवा करने का मोका इन सभी पांच राज्यों की जनता देगी और ये भी सही है कि जिन राज्यों में हमें सेवा करने का मोका मिला है उन्होंने हमें परखा है हमारे काम को देखा है और उसका परणाम होगा पहले के जमाने में पोलिटिकल फील्ड में एनालिसिस करते समाई एक शब्द पॉप्लिर हो चुका है एंटी इंकम्बंसी मैं सबता हूँ कि हमारे देश में वक्त बदला लेकिन कभी कभी टर्मिनॉल उसी नहीं बड़ ली और यह कारण यह है कि पहले जो सरकारे चलती थी वो फाइलों पे हस्ताक्षर करना मनमर जी के लोगों की फाइल को प्रायोरिटी देना योजनाए चुनाव को केंदर में रखके गोशित करना और कभी-कभी जाकर के फिचे काटके चले आना यह सिलान्यास करके चले आना कि डिलीवरी की तर्यप सब्सक्राम उनका ढ़ाद Great और जब लोगों को काम नजर नहीं आता है और गोष्णाइं बार-बार सुनने को मिलती है तब एंटी-इंकंबंसी का जन्म होता है लेकिन जब काम करने का प्रयास दिखता है दिन रात की महनत दिखती है आज पास में कुछ नों कुछ पॉजिटिव होता हुआ दिख रहा है तो फिर एक विश्वाथ बनता है कि वहां हो रहा है तो कल में यहां भी होगा गरीब को गर उसको पंल गया तो कल मुझे भी गरीब हूँ मैरा गणा इस बार लान इंजब नबर ने लगा विख विश्वास प्रदा होता है और इसके कारण भारतिय जनता पार्टी के कल्चर में जहां भी हमें स्थिर्ता के साथ काम करने का मोका मिला है वहां एंटी इंकममंसी नहीं प्रो इंकममंसी का वाहूर होता है और भारतिय जनता पार्टी हमेशा प्रो इंकममंसी को ले करके चुनाओं में अधिक ताकत से उभर करके आती है उत्तर प्रदेश में खास्यत रही कि एक ही पार्टी को दुबारा चांस नहीं देते हैं, मौका नहीं मिलता है लेकिन आपको लगता है कि इस बार जो है क्योंकि तीन चुनावों में उन्होंने बीजेपी को वोट दिया है फिर 2017 में मिला, फिर 2019 में मिला, याने 3-3 मार मिला, मंदब जो पुरानी थियरी है एक बार आओ, एक बार जाओ, वाला उत्तर प्रदेश ने पहले ही नकार दिया है जब पहले ही नकार दिया है तो आप क्यों आगे बढ़ाएगा भारती जनता पार्टी ने अनुभव किया है कि हमें 14 में स्विकार किया, फिर काम देखा 17 में स्विकार किया काम देखा 19 में स्विकार किया, काम देखा 22 में स्विकार करेंगे आप देखिये भारतिय जनता पार्टी एक कलेक्टिव लीडर्शिक में विश्वास करती है, सामोहिकता में विश्वास करती है, और हम स्तर पर सामोहिक रूप से काम करने के आती है, वो तस्वीर प्रधानमन्त्री की नहीं है, वो भारतिय जनता पार्टी के कार्यकरता की तस्वीर है, जिस मैं लगता है मैं किसी से ऊपर नहीं हो किसी से आगे नहीं हो कि यह के जो प्रेशन हो गई है हर चुनाव अनफलाने का हर चुनाव ठीकने का मैंस मत्मत्र게 चुनाव हमारे कारे का है हमारे आचार विचार का है हमारी नीतियों का है और सबसे ज्यादा हमारी नियत का है और मैं मानता हूं देश उसको समर्थन कर रहा है तो अगर पार्टी जीतती है एलेक्शन में तो बीजेपी कहती है ये मोदी की जीत है तो अगर हारती है तो क्या आप इसको एक कभी-कभी पर्सनल भी लेते हैं कि और क्या मन्थन चलता है पार्टी में आप बाकी लीडर्स के साथ बैठके कि गलती कहां पे हुई और कहां पे हमको रोल बैक करना चाहिए या गलतियां सही करनी चाहिए आपने बहुत सही सवाल पूछा है भारती जनता पार कि मैं तो तब राजनीती में नहीं था लेकिन एक बार में ने देखा कि कि चुनाओं में जनसंग था उसमय साथ दीपक निशान था और कि कई मिठाई बाट रहे थे तो हमने सुना यह मिठाई क्यों बाट रहे तु सब हार गए तो पताया है इसाथ मारे तीन लोगों की जबारत बच गई है इसलिए हम बिठाई बाट रहे हैं उस जमाने से हम लोग गुज्रे हुए लोग हैं और इसलिए जय और पनाजे दोनों हमने देखा है हम जब विजय होते हैं तो हमारी कोशिश यह हैं कि हम ज्यादा से ज्यादा जमीन से जुड़े जमीन के साथ जितना गहरा नाता बनता जाए हम बनाए हैं हम जब चुनाव जीते हैं तो हम लोगों के दिल जीतने के काम में कभी कमी नहीं आने देते हैं हमारे लिए हर पल हर दिन हर योजना हर काम जनता जनारदन के दिलों को जीतना और दिल तब जीते जाता है जब उनको समाधान होता है संतोश होता है तो हम हमारी शक्ति उसे मे लगाते हैं और हम बहुत कोंशेश भी प्रयास करते हैं जीत हमारे सर पे नचुड़ जाए कि हमारे दिमाग में वो सब्सक्कार न हो जाएं और δहर्ती पर रहते हैं जहां तक पराजय आज सबन है हम सोते हैं कि सामने वाले की रणनीती क्या थी उसके तौर तरीके क्या थे वो लोगों को गुम्रह करने में क्यों सफल हुआ हमारी बात को हम कैसे पहुंचाएंगे हम औरों का भी अभ्यास करते हैं हम स्थित्यों का भी अभ्यास करते हैं उस पकार के योजनाओं का भी अभ् राजय का हो हमारे लिए चुनाव एक प्रकार्चे ओपन यूनिवर्सिटी है जिसमें हम नए रिकृूट्मेंट के लिए अवसर भी मिलता है और अपने आपको तरासने का भी अवसर मिलता है तो हम चुनाव को एक प्रकार्चे हमारा एजुकेशन का प्लीड मानते हैं अब कि यूजनाओ को की बात कर रहे थे अखिलेश जी कहते हैं कि उत्तर प्रदेश में कोई योजनाए आप की नहीं थी मानिनी बीजेपी की नहीं थी वो उनकी अपनी आपनी जामा पहनाते और आपंडिनी अपलबदी बताते हैं उसे मुझे बहुत आनंध होता है जब सुनत को योगी जी के इतनी मेहनत और इतनी सफल योजना उसको साकार करना और कुछ और उसको कभी कोई करने के लिए इधर उदर की बाते करता है तो मैं उसमें से एक अर्थि यह निकालता हूं कि योगी योजना इतनी अधभूत है और संभव को उन्होंने संभव करके दिया है तभी जाकर कि विरोधी भी उसको कैश करने के लिए मैदान में उतर पड़े हैं वरना विरोधी विरोध करता है योजना शफल है और सफल तरीके से समय सीमा में उसको पुरा किया है और एक प्रकार से मैं इसको योगी जी की क्रेडिट मानता हूं दूसरा विशा है हमारे देश में एक कल्चत चला कि राजनेता और सरकारों का काम क्या हर चीज पर हाट डाल देना बोलते रहना यह करेंगे वो करेंगे यह करेंगे वो करेंगे कभी इसके और कोई चीज दुनिया में उन्होंने छोड़ी नहीं है कोई नेता मिल जाएगा व तो कहेंगा हाँ देखो हम ने उस समय कहा था ऐसे लोग तो बहुत मिल जाएंगे आपने ख्राइम फ्री उत्तर प्रदेश का जिक्र किया है आपने भाष्णों में पार्लोमन में भी आप कर रहे थे आपने कहा कि समाजवादी पार्टी जो है वो दंगाईयों की पार्टी करते हैं क्या आप ये आप काटेगोरिकली कह सकते हैं कि यूपी जो है वो क्राइम फ्री की तरफ बढ़ रही है और ये हो सता है संभव है पहली बात है कि जब लो उत्तर प्रदेश में सुरक्षा के विशे की चर्चा करते हैं तो वहां के सामान्य मानुवी के मन में पिछ पिछली सरकारों में जो उन्होंने मुसीबते जहली है जिस प्रकार से गुंडा राज चलता था जिस प्रकार से माफिया की इच्छा के अनुसार ही सरकार के बाबुओं को काम करने के लिए मजबूर होना पड़ता था जिस प्रकार से इस प्रकार के दबांग लोगों को सर प्रकार में एक प्रकार्शे प्रतिष्ठा थी आश्रहें था यह त्टर प्रदेश ने बड़े निकट से देखा है बेहन बेटी घर के बाहर नहीं निकल पाती थी यह उत्तर प्रदेश ने दिखा है आज उत्तर प्रदेश की बेटी कह रही है कि मैं शाम को अंधेरा होने के बाद भी अगर कहीं काम है तो जा सकती हूं यह जो विश्वास पैदा हुआ है वो मैं समझता हूं सुरक्षा के लिए बहुत जरूरी है और यह तब हुआ है उत्तर प्रदेश में एक समय थ सकते थे आज ती यह है कि उनको हाथ जोड़के कहना पड़ता है कि यहां बाहर मुझे रहना नहीं आतो मुझे जेल में रखो ताकि वहां थोड़ी बहुत तो मेरी जिनगी बच जाएगी क्योंकि मेरे पाप और हर को सरंडर कर रहा है बहुत से लोग हो सकता है सही रास्ते पर आ जाएंगे जब देखेंगे क्यों अच्छे रास्ते से जिवन जी आजा सकता है मिदे एक लेकिन योजी छिने सुरक्षा को प्रात्विक्ता दी है कोई काम्प्रोमाइज नहीं किया है कुछ लोगों को उसके तक़िप हो रही क्योंकि उनका कारोबार वही था आज ख कोई कानून विवस्ता की समस्या नहीं कहीं चोरी की भी खबरें नहीं आई यह किसी भी समाज को संतोस देना लगाल विशह है और हिंदुस्तान में अगर सुरक्षा को प्राट्पिक्ता दी जाए तो बुरा क्या है ने बुरा नहीं अगर जैसे सुरक्षा की बात चल रही त तो वो कहते हैं कि वहां पर एक जुडिशल प्रॉसेस नहीं है ठोको की राजनीती चलती है अगर कि योगी सरकार ने डिसाइड कर लिया कि फना जो है वो गुंडा है या उसका कारोबाल जो है उसमें कोई डाउट है तो उसको जेल में डाल दो मतलब एक जुडिशल है हिंदुस्तान की जुडिशरी बहुत ही सक्री है और कभी-कभी तो प्रोएक्टिव है अगर ऐसा कुछ भी होगा होता तो हिंदुस्तान की जुडिशरी ने जुरू कदम उठाय होते हैं और प्ल करने वालो कि कमिक नहीं है हमारे देश में ऐसी बहुत बड़ी जमात है जिनकी रोजी रोटी पर है तो तो तुरंक पहुंच जाते हैं लेगे ऐसा कुछ नहीं हो रहा है बटलब वो न्याइक प्रक्रिया के आथार पर काम करते हैं इन पर जैसे लखिंपूर खेरी का इंसिडेंट हुआ था और वो टेनी अभी भी जो है वो ही स्टिल एंपॉर् मात है तो वह वाइट वॉश हो जाते हैं उनके सरे क्राइम्स मैं यहीं तो कह रहा हूं कि सुप्रीम कोड्ट जयो कमिटी बनाना चाहती थी राज्य सरकार साह्मट झ नेन सयब्सक्ति हैं आप double engine सरकार के बारे में काफी बारी कह चुके हैं अपने speeches में double engine सरकार से आप विश्वास जगाना चाहते हैं electorate में कि विकास जल्दी हो जाएगा अगर दोनों तरफ मतलब सेंटर में भी और सेट में भी बीजेपी की सरकार रहेगी लेकिन कुछ लोग समझते हैं कि इससे एक एक धमकी की तरफ देखते हैं कि अगर double engine सरकार नहीं है तो विकास में गती रोद आ सकता है वो विकास की विकास मतलब गाड़ी आगे नहीं चलेगी अगर ये double engine सरकार नहीं होगी तो देखे परिवार में भी लिए माबाब हमेशा सभी भाइयों बेहनों को कहते हैं कि देखो भी हम सब मिलकर के इस दिसा में जाएं तो सब अच्छा होगा और सब उसी दिसा में प्रयास करते हैं कोई कि दूसरे के विपरित नहीं करता है इतना बड़ा देश है हैं अगर हम एक दूसरे से विपरित करेंगे तो हमारे संसाधनों नश्ठ हो जाएंगे हमारे देश की भलाई करने की गती रूख जाएगी और इसलिए देश के लिए बहुत आवशक है कि लोकों के कल्यान के काम हम मिल बैटके करें और ज्यादा तेजी से करें और उसमें भी अगर हम रा मिल दोती जिसे करूंगा ऐसा करेंगे तो कितना नुक्षान होता आप उसको पांच लाख रुपिये तक बीमारी में स्वस्थ होने लिए सहायता करता है बहुत सब्सक्रा करती है पैसे बहुत सरका दे रही है राज्यों को तो लेना है देना कुछ नहीं कुछ नहीं है अपने योजना है हमें कोई से इतराज भी नहीं है हमने कहते हैं तो यह यह इसे फायदा ही होता है कि मान लीजिए उत्तरप्रदेश का कोई नागरीग है और केरल गया हुआ है और वहां उसको कुछ हो गया तो यह योजना अची कि केरल में भी उसको ट्रेटमेंट मिलेगी उसको उत्तरप्रदेश में ही बिमार होगा तो लाव होगा ऐसा नहीं किरल मिला इसका बटलब की आयुष्मान भारत योजना से जोड़ना मतलब दोनों एंजिन जोड़ जाएंगे तो गरीब होको लाव होगा नहीं होगा लेकिन कुछ राज्य ऐसे हैं जिनको लगता है हम आईश्मान भारत से नहीं जोड़ेगे दिली में किया ऐसी सरकार है अब दिली का नागरीक हिंदुस्तान के किसी कौने में जाएगा और वहां कुछ हुआ तो उसको बुलाब नहीं मिलेगा अब क्या कारण है कि इसका विरोत किया जा रहा है उसी प्रकार से हमने बन ने फ्री प्राइस फैर प्राइस स्वाफ से उसको अनाज मिल जाएगा अब दो राज्य ऐसे निकले जिन को सुप्रिम को ड़ना मारना पड़ा कहना पड़ा कि भी वन नेशन वन राशन कार गलत क्या है तुम लागू करो अब इसलिए हम कहते हैं कि डबल इंजिन के सरकार होत है अब जैसे GST कानूर आया पहले हमारे देश में हर जगा पर टैक्सेशन की सिस्टिम इतनी अलग लग थी कि विदेश की निवेशक जो होते थे उनको बहुत दिकत होती थी एक राज्य में अगर कारखाना लगाते हैं तो हमें वहाँ इस प्रकार के प्रॉब्लम होता है में लगाते हैं तो दूसरा होता है अब GST होने के कारण उनको भी सहुलत हो गई तो हम जो यह कह रहे हैं कि डबल इंजिन की सरकार हम ऐसी विवस्ता करें अपनी विवित्ता को बनाए रखना है बारत की विवित्ता ही उसकी ताकत है लेकिन विवस्ताओं को भी बनाए सब्सक्राइब बढ़ जाती है हमारी शक्ति वेश्त नहीं होती है हमें इसका जो पर सिर्फ देश का कल्या गरीवों का कल्या देश के युगाउं का भला इतना ही हमारा आर्थ है आप विवित्ता की रिस्पेक्ट के बारे में बात करते हैं लेकिन राहुल गांदी और शि इन सभी राजों में बीजेबी के घुस भी नहीं सकती है, सरकार बना नहीं सकती है, क्योंकि एक सेंट्रिस्ट, एक स्ट्रॉंग व्यूपॉइंट वाले पार्टी है, जो रीजिनल एस्पिरेशन को नहीं समझती। पहली बात ऐसी है कि भारतिय जनता पार्टी एक ऐसी पार्टी है, जिसका ये मत है कि देश के विकास के लिए हमें रीजिनल एस्पिरेशन को एड्रेस करना ही चाहिए, और देश में मैं पहला मुख्यमंत्री हूँ, जो इतने लंबे समय तक राज्य का मुख्यमंत्री रह कर कि अगया हूँ, और इसलिए राज्य के एस्पिरिशन क्या होते हैं, राज्य की आवशक्ता हैं क्या होती हैं, इसका मुझे भली भांती समय हैं, और इसी के कारण हम हिंदुस्तान के सभी राज्यों की भर्याब देकि में दुनिया के महमान आते हैं, तो पहले उनको दिल् की सरकार्थी किसकी सरकार इस देश की शक्ति को भारना इस देश की हर राजये को पुरत Cris के ही पुर्सान मिलना यही हमारा काम होता है अब येन में जाकर मैं utanützahl में कोट करता हूं तो दुनिया को गर्व होता है कि भारत के पास दुनिया के सबसे पुरानी भाषा है पहले कोई बोलता यह नहीं था और इसलिए मैं हरे को साथ लेकर के चलने का प्रयास करता है और मैं मानता हूं वह रास्ता है हम विवी दता में एक्ता के दर्शन करते हैं लेकिन आज दुर्भाग्य से कुछ नेता अपने नीजी स्वार्थ के लिए विवीदिता को एक दूसरे के साथ विरोध के लिए सीड्स के रूप में उप्योग कर रहे हैं यह बहुत बड़ा दुर्भाग्य है हमें विवीदिता में से एकता को पनपाना है तो आप पचास साल का अनुभव यह है उन्होंने यही किया हर चीछ पे देश को बाटो राज करो और उस दिमाज से अलगाओ प्यादा होता लेकिन एक भारत के नागरियों के चरितर रहे नहीं है आप इसको एक डियू सीट अज़ेट की अगर इसे अभी नहीं रोका जाएगा तो सेपरिटिस एलिमेंट्स आ जाते हैं कि जैसे अगर कश्मीर का अलग बात है नौर्थीज की बात अलग है लेकिन अगर आप द्रविड मूव्मेंट को देख लेंगे या कहीं और राज्य में देख लेंगे और रीजिनल एस्पिरेशन को बढ़ाया जाता है तो क्या एक य दारत जैसे देश में इतनी विविदता भरा समाज व्यवस्ता और अगर सामाजिक न्याय के सिध्धान्त में हम थोड़ा सा भी उचे नीचे करेंगे तो हमारे देश को भर नुक्षान होगा इसलिए समाज का छोटे से छोटे तबके के व्यक्ति को भी विकास में पूरा स यह योग मिलना चाहिए और विकास के लिए अवसर मिलना चाहिए जैसे समाज के अंदर सामाजिक न्याय की आवश्रत्ता है वैसे ही राष्ट में भी कोई एक इलाका बहुत आगे बढ़ जाए और कोई इलाका पीछे रह जाए तो कभी भी देश का भला नहीं होगा हमारे हां सर्मांगिन विकास होना चाहिए सर्वस समावेशक विकास होना चाहिए सर्वस परसी विकास होना चाहिए सर्वहित में विकास होना चाहिए और इसलिए हम एक विशे ले करके आए जिसमें भी मैं देख रहा हूँ कि सभी राज्य हमारे साथ मिलकर के कंद से कंद मिलाकर के काम कर रहे हैं एक राज्य नहीं कर रहा है यह दुरभाग्य है बागी सब राज्य कर रहे हैं क्या है हमने देखा हिंदुस्तान भैं सो से थोड़े ज्यादा कुछ जीले ऐसे हैं कि जो राज्य की एवरेस से भी बहुत पीछे हैं हर प्रकार से वहां कड़े धन तो सब तो राज जिलों को समान मिलता है जैसा क्यों होता है गवर्णन्स के प्रॉब्लेम योजनाओं का अमली करन नहीं हमने ऐसे जिलों को एस्पिरिशन जिलों के रूप में एडेंटिफाय किया और राज्य सरकारों की सहमती से किया करीब 110-115 जिले हैं और उसपर हमने स्पे कि वहां यंग अफ़रों को लगाई है आये सब्सक्राइब प्रमोटेड अफ़रों को या लोगों को वहां मद पेजिए यंग लोगों को लगाई है और मैंने देखा कि सभी राज्यों ने मेरी इस बात को माना यंग अफ़रों को लगा दूसरा मैंने का बार बार ट्रांस तो मेरा थेडरीजम में छोटे सी छोटी पाइखा वी भला हो अब जैसे आप्टिकल फायवा नेटवर्र हिंदुस्तान के हर गाउं में जाना चेहिए हम लगे हैं पसे लगा रहा है पूरी ताकट नगा रहे हैं, क्यों? हमें तो पूरे देश को उपन लाना है, यही तो रिजनल एस्पिरेशन को एड्रेस करना का हमारा तरीका है। यह बात चलती है कि यह मोदी दी अड्मिनिस्ट्रेटर है। अब अगर आप मोदी दी पॉलिजिशन के बारे मैं बात करूँ तो जो पोलराइजेशन हमारे सोसाइटी में है, वो हर इलेक्शन में उभर कराती है। जाती के नाम पर हो या धरम के नाम पर हो। कोई ना कोई कि इसा जरूर हो जाता है इलेक्शन से पहले। तो मोदी दी अड्मिनिस्ट्रेटर आपने बता दी आपने क्या क्या किया है। मोदी दी पॉलिजिशन नहीं कर पाया है अभी तब पहली बात है कि भारतिय जनता पार्टी उसका मंत्र है सब का साथ, सब का विकास, सब का सिध्धानतों को कभी बढ़ला नहीं है। आपने मेरे मुझे सेंकड़ों बार इसको सुनाओगा। और मैं तो देख रहा हूँ, इन दिनों दुनिया के देश भी मेरे इस वाक्य का अपनी भासे में टार्सेशन करके सुनाते हैं कि मोदी इन सिध्धानतों पर काम करते हैं और इसलिए हम मानते हैं कि सबका साथ यही हमारा मंत्र रायम करते हैं। समाज बवस्ता तो है है, इसको तो कोई नकाल नहीं सकता है। लेकिन हैरानी तब होती है, जब मैं देख रहा हूँ मीडिया में, हम समाज को कोई दबा कुछला वर्ग हो, उसकी चिंता हमको करनी लेकिन हम कहेंगे भई इस समाज में अकर पंथ के आधार पर देखें तो इस सम्परदाय में इस प्रकार की जाती विवस्ता का वर्ण करेंगे। और इस समाज में हम कभी नहीं करेंगे। क्या वहां भी समाज के और वर्गों में जातिया नहीं हैं, उच नीच नहीं हैं, मेरे यहां गुजरात में मुस्लिम संप्रदायव हैं मैं समझता हूँ कि 70 जातियां ऐसी है जो OBC है और मेरे गुजरात में जब मैं था उनको OBC की केटेगेरी में बेनिफेट मिड़ता था लेकिन कभी में में मिडिया में नहीं देख रहा हूं कि वहां कितने OBC को टिकेट मि मिला वहां कितने पीशड़ों को टिकेट मिला कुछ नहीं तो यह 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 इस प्रकार की राजनिती कौन करते हैं जी क्या इसे बहार आना चाहिए हम टिकर देंगे तो भी राज जाति के आधार पर बटवारा को शूव कर देते हैं यह सी भाशा में वरनन करते हैं किस जाति हैं कि देश की एकता देश को आगे ले जाने के लिए बहुत आवशक है पर जो अलपसंख्यक है वो दरार में गिर जाते हैं वो जो फिजर होते हैं उनमें गिर जाते हैं जो आपने तो कई सारे उधारन दे दिये जहां पर वो जैसे आपने कहा कि कार्ड यहां पर भी इस् माइनोरिटीज आ नौट सेफ इन इंडिया इंटरनाशनल मीडिया में भी आ जाता है जो पुझी निवेश करना चाहता है बाहर बहुत के वह सोचता है यहां पॉलिटिकल इंड्रेस्ट है मैं क्यों यहां पर पैसे लगाऊं तो एक आज आज विश्व में भारत ने अपनी अच्छी पहचान भी बनाई है और वो मीडिया की ताकत से भी आगे निकल गई है अब जहां तक मीडिया का सवाल है वो क्यों ऐसा करते हैं किसके कारण करते हैं किसके लिए करते हैं किसके कहने से करते हैं किसके दबाओं में करते हैं ऐसे विश्वों पर मेरा टिपने करना उचीत नहीं है लेकिन मेरा इतनी समझ जरूर है कि मेडिया वर्ल में भी बहुत बड़ा competition है उनको भी टीकने के लिए अपने व्यापारीख हीतों के लिए भी बहुत जिद्द जहाद करने पड़ रही है वो भी एक element है मेडिया की कुछ मजबूरिया भी है उनकी इस सबके बाउजित भी हमारी बात दुनिया में पहुंची है इन्हीं लोगों के मात्यम से पहुंची है क्योंकि अच्छे लोग भी है नहीं है ऐसा नहीं है जहां टक बेदिश का मेडिया का कुछ सबाल है अच्छा को दुनिया में में देखा है कि कोई करते हैं वर एकलि भर मैं भारत की बात करों कि जहां का मेडिया अपने देश के हितों के खिलाब कुस करता हो कभी ने करते हैं VIP कभी-कभी ये मेडिया हाउस भी उनके देश के हितों के लिए भी देशों के बीच की जो सपरदा होती है तो एक लाइन ट्रॉ करते हैं तो उनकी एक अपनी दुनिया है चलने दीजिए लेकिन आप देखिए क्या कारण है का आज सबसे ज़्यादा FDI है भारत में क्या कारण ह है सबसे ज़्यादा FII है क्या कारण है इतना निवेश आ रहा है क्या कारण है कि जब आईश्मा वह करोना आया दुनिया के डेड़ सोस के करिब देश भारत की दवाई के लिए मुझे लगा था और हिंदु तो बहरत की प्रतिष्टा है तब ही तो कर रहे हैं और इसलिए यह जो हम 2400 गंटे हेडलाइन के फरोसे राजनिती करते हैं उनकी मजबूरिया होगी मैं तो दुनिया के लोगों के सामने सत्य लेकर के जाता हूं सच्चा ही पहुंचा करता के रहता हूं और दुनिया को भारत के तरफ आकर सित कर रहा है और पी एला इसके अभी अभी अम तो समाजवादी है कौन फिर उत्तर प्रदेश में क्योंकि अर्थ शास्त्री कहते हैं कि बीजेपी जो है वह पहले एकनोमिक पॉलिसी में राइटिस थी फिर वह सेंट्रिस हो गया अब वही समाजवाद बन गये हैं पहली बात है भारतिय जनता पार्टी जनसंग के जमान से हमारी आर्थिक सिद्धानतों की विचर्चाप सुनोंगे तो यही रही है कि हम देश की जनता पर भरोसा करते हैं देश की जनता के सामर्थे पर भरोसा करते हैं सरकार की नीतिया उनको अवसर देने वाली होनी चाहिए और हम वो नीतिया बना रहे हैं कि उनको सबसे ज्य सब्सक्राइब करो सरकार काम है गरीब के सब्सक्राइब को कि पीने का शुद्ध पानी दो सरकार का काम है गरीब अबर बिमार है तो उसको इलाज की व्यवस्ता करो सरकार का काम है गाउं गाउं तक कुछ रास्ते बनाओ लोकों को जाने आने की सुविदा करो सरकार का काम है कि हमारा देश का अग्रिकल्चर ताकत जो है विश्व के बाजान में कैसे पहुंचे इसके लिए कुछ व्यवस्ता करो छोटे किसान उसको दर किना रखी गया उसकी चिंदा करो और मेरी प्रात्विक का यही है मुझे लोगों को घर देना है मुझे गरीबों को सावचालज देना है मुझे गरीबों को धुए से मुक्त करना है मुझे गरीबों को घर में शुद्ध पीने का पानी पहुचाना है मुझे गरीब के बच्चों को पढ़ाना है अगर कोई इसको समाजवाद कहता है तो मुझे ये समाजवाद मनजूर है क्योंकि मैं समाज के लिए हूँ लेकिन मैं जो चर्चा करता हूँ नकली समाजवाद वो यह है हैं यह पूरी तरा परिवार वाद रहे हैं है कि मर दोया जीं का परिवार कही नजर आता है क्या रोबी को समाजवादनों मैं लोग है लेकिन ये लोग देखिए हैं पीरा परिवार मुझे एक बार किसे ने चिठी भेजी थी मैं तो भूल गया आज उन्होंने कहा कि इनके परिवार से यह सपा जो है उत्तर परिवार देखा 45 लोग ऐसे थे जो किसी ने किसी पदपर थे एक ही फेमिले के 45 लोग और किसी और ने मुझे कहा कि उनके पूरे परिवार में 25 साल की उमर के करीब करीब सभी व्यक्ति को चुनाव लड़ने का मोका दिया गया है क्या यह परिवार बाद क्या लोग तंद्र के लिए खत्रा है इसलिए मैं कह रहा हूँ तो अखिलेश और जैन दोनों कहते हैं कि परिवार बाद सिर्फ उनकी पार्टी में नहीं आपकी पार्टी में भी है राहुल गांदी भी कहते हैं कि परिवार बाद से जुड़े मतलब सेकंड जेनरेशन लीडर्स तो आपकी पार्टी में भी है बहुत बहुत फर्क है यह फर्क अच्छा सवाल पूछा आपने मैं थोड़ा विस्तार से जवाब दूँगा बुरा मत मानिये लेकिन देश की जनता को मैं जूट के सामने सत्य समझाना चाहता हूँ एक परिवार से अलेक लोग जनता के बीच में जाएं एक परिवार से दो लोग जाएं तिन लोग जाएं और जनता उनको चुनाव करके भीजे वो एक राजनीती का पहलू है लेकिन दूसरा एक परिवार के लोग ही उस पार्टी के अध्यक्ष बने उस पार्टी के ट्रेजर सकते हैं तो बेटा अध्यक्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् कि दो पार्टी यह में रही वहां दोनों परिवार की पार्टी यहां अभी तक उसका कोई नया निता देखा है नहीं आज देश में जो 18 से 40 साल की उमर के लोग है उन्होंने इन पार्टीओं के जितने नेकता देखे यह की परिवार के देखे दोनों पार्टी पंजाब में देखिए परिवार वाली पार्टी आप हर्याणा में देखिए परिवार की पार्टी उत्तर प्रदेश देखिए परिवार की पार्टी जारखंड देखिए परिवार की पार्टी आप तमिल नवन में जाईए परिवार की पार्टी यह परिवार ही पार्टी चलाता है परि परिवार की नहीं मनी हैं और ये ये दोनों को फर्क समझना होगा कोई ऐसा कहकर के इतने बड़े पाप से भाग जाएं ये नहीं चल सकता है और मेरा मत है परिवार वादी पार्टियां लोक तंत्र का सबसे बड़ा दुश्मन है क्योंकि लोक तंत्र के मुर्भुत सिध्धा तो कोई न कारता है दूसरा जब परिवार वादी राजनीती चलती है परिवार ही सर्वोपरी होता है परिवार को बचाओ पार्टी बचे या न बचे परिवार को बचाओ देश बचे या न बचे ये जब होता है तब सबसे पहले कैजुल्टी कौन सी होती है परिवार वा के यूल्टी टैलेंट की होती है और सार्वजनिक जीवन में जितनी ज्यादा अधिक टैलेंट आये बहुत जरूरी है इसलिए राजनीतिक दलों का लोकतांत्री करण यह बहुत आवशक है परिवारवादी पार्टियां नए अच्छे नवजवानों को राजनीति से आने से कि मान लीजे कोई नवजवान है जिसको भारती जनतापाटे में नहीं जाना है लेकिन बागी कहीं पर चुकर जगाई नहीं है कहां जाएगा क्योंकि बागी मैं तो है उसके परिवार का मैं नहीं हूँ तो थोड़े दिन दू मेरा उप्योग होगा बाद मैं बज़े फैक किसे तरह देए तो आप जब परिवार के बारे में बात करते हैं इस्पेशली पॉलिटिकल पार्टी के जो पॉलिटिकल फैमिलीज है तो कॉंग्रेस कह रही है जानके आपने जवाल नान नहरू के स्पीचिस के बारे में दोनों सद्रों में जो आपने स्पीच दिये उन्हें क्रिटिसाइज कर रहे थे तो राहूल गांदी ने देर रात को मीडिया से बात करते हुए का कि I don't need a certificate from Modi जी about my great grandfather तो अब ये फिर अब पूरा परिवार के ऊपर बन गया है controversy हाला कि आपका जो आपने जो examples दिये थे वो परिवार के ऊपर नहीं था पहली बात है मैंने किसी के पिता जी के कुछ नहीं कहा है मैंने किसी के दादा जी के लिए कुछ नहीं कहा है नहीं मैंने किसी नाना जी के लिए कहा है नहीं मैंने किसी की माता जी के लिए कुछ कहा है मैंने देश के प्रधान मंत्री ने क्या कहा वो कहा है और सरकारे अब दूसरा बार-बार हमें कहा जाता है आप नहरुजी का नाम लेते नहीं अब हम लेते हैं तो भी मुश्किल हो रहा है मुझे समझ नहीं आ रहा है कि इतना डर किस बात का है प्रधानमंत्री जी 2014 से आप कॉंग्रेस मुख्ध भारत की बात करते हैं अब वो 60 से कम सीटे हैं कॉंग्रेस पार्टी की और उत्तर प्रदेश में तो नंबर 4 पर हैं तो आप इतना वक्त क्यों लगा रहे थे अपने स्पीच में कॉंग्रेस की उपर पहली बात है कि देश की जो आज हालत है उसमें सबसे जिम्मेवार कोई मुख्य धारा है तो कॉंग्रेस की धारा है इस देश को जितने प्रधानमंत्री मिले ना उसमें से अटल जी को और मुझे छोड़ करके सारे प्रधानमंत्री कॉंग्रेस कुल के ही थे इसके कारण देश में एक कॉंग्रेस की कार्यशयली ही राजनीती में एक प्रकार्चे मुख्य धारा बन गई अगर ये ही इस राजनिति में मुख्य धारा में रहेगा तो देश का कितना बड़ा नुक्षान होगा और इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि हमें और जब मैं कॉंग्रेस मुक्त भारत कहता हूँ तब कॉंग्रेस की संख्या से मेरा लेना देना नहीं है अब जैसे हम कॉम्मिनिस्ट पार्टियों की आलोच ला करते हैं अब सत्ता में नहीं है वो कहीं नेजर नहीं हाते हैं केरे मे कारे आप आप्टिक्स कि दारा बनाई हुई आ, वो देश को तभा कर रही है। अगर अच्छी कारेशलि होती हैं, अच्छे तोर तरीके होते हैं, तो देश आज से पहले बहुत आगे निकल चुका होता है। बहुत रुका हुआ, ठैरा हुआ, जंताने कुछ कर लिया, तो कर यह हुआ है एक uneven playing ground है आप क्या कहेंगे इस बारे में पहली बात है कि ये दो लड़कों वाला खेलतों हमने पहले भी देखा था और इतना अहंकार था कि उन्होंने गुजरात के दो गधे ये शब्द प्रयोग किया था और उत्तरपदेशी जनतानूं को हिसाब दिखा दिया और एक बार तो दो लड़के भी थे और एक बुवाजी भी उनके साथ थी फिर भी उनके हाल नहीं बना कि उत्तरपदेश इस प्रकार के जोड से अगर किसी को पचीस साल पर मतादिकार मिलता है है मान लो पचीस साल पर चुनाव लड़ने का हग मिलता है मान जीचे मतादिकार तो 18 साल में मिल जाता है लेकिन कोई पिताजी ऐसा कहाई देखो मेरा ये बेटा है वो 10 साल का है ये बेटा है पंद्रा साल का दोनों पचीस को होगे उनको चुनाव लड़ने तो तो कोई लड़ने देखा क्या तो इस प्रकार की मेल जोर से चलता है क्या नहीं पर जो उनका आरोप है कि लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है क्योंकि बीजेपी सरकारी मर्शिनरी और इदारों का इस्तमाल करती है एडी का और डैक्स रेड्स होते हैं कैंडिडेट्स पर उनके रिष्टेदारों पर आप क्या कहेंगे हिंदुस्तान में ब्रस्टाचार कि दिमक की तरह देश को पर करेगी क्या जहां से भी सरकार को जानकारी मिलेगी संकार ने कदम उठाना चाहिए और कदम उठाने के बाद अगर देश के खजाने में अर्बों खर्बों रुप्य आ रहे हैं तो मेरी तारीफ होनी चाहिए अच्छा चुनाओं के समय हिंदुस्तान में हर बार चुनाओं लड़ेंगे सबी राज्यों के साथ होंगे केंद्र का साथ में होगा सारा खर्चा भी बच जाएगा तो फिर कभी दिखाई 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 अब क्या करें चुनाओं बीच में आ जाता है करेंगे क्या वह तो अपने टाइम चेपर से चलते रहते जहां से उनको जानका चुनाओं जब आपने देश के नाम संदेश किया तो उस टाइम आपने कहा कि यह चुनाओं से संबंधिट डिसिजन नहीं था आपने पूरे उस प्रक्रिया के बारे में बताया लेकिन आपके समर्थक भी कह रहे थे दे वस सो मॉच ऑफ परसनल कैपिटल प्रधान मंत्री चुनाओं जी शायद कन्विंस नहीं कर पाए किसानों को कि यह देश हित में है किसानों के हित में है और उसकी वजह से आपके समर्थन भी जो हैं वो डिसपॉइंट हो गये थे तो क्या आप इसको एक व्यक्तिकत रूप में आप इसको एक हार मानते हैं देखिए मैं किसानों के दिल जीतने के लिए निकला हूँ इंसान हूँ मैं छोटे किसानों का दर्द समझता हूँ और मैंने हमेशा उनके दिल जीतने का प्रयास किया है और हिंदुस्तान भर के किसानों का मैंने दिल जीता भी है कि मेरा साथ दिया है समर्थन किया है लेकिन मैंने कहा था उस दिन भी कहा था टीव में कि मैंने किसानों की भलाई के लिए कदम उठाए लेकिन आज देश के हित्मे मैं वापिस कर रहा हूं मैं समरता हूं इसको अधिक विस्तार मुझे करने के जरूरत नहीं है बात के घटना क्रमों से पता चलेगा कि क्यों जरूरत पड़ी थी तो क्या आप एक डायलोग करने के लिए फिर से तयार हैं किसानों को कन्विंस करने के लिए इस देश के लोकतंत्र का यह सबसे पहला कर तब्य बनता है लोकतंत्र में जन प्रतिनिदिका और सरकार का कि जनता के साथ समवात करते ही रहना चाहिए और हम लगातार करते हैं हम कभी भी समवात तूटना चिस्प के पक्ष में हाई नहीं हर किसी को मुझे भी सुनना चाहिए मेरी सरकार को भी सुनना चाहिए और बा किसानों से पूछते हैं कि बजट कैसा बनना चाहिए उनके विचान लेते हैं यह हम तो मानते हैं कि सब कुछ ज्ञान बाबुओं के पास है और नेताओं के पास है इसा हम नहीं मानते हैं हमारे देश के पास हर नागरी के पास अनुभव है हर नागरी के पास ज्ञान का मैं आपने दिपहादी है विक्तोर्यूस उभर के आया लेकिन आपने यह भी कहा कि अर पर सेher आ आपा माहराinate मेन करता हमतीर और नकारत्म कार्य कर लेकिन अरविद के इश्रिवाल ए यह गान१ी और टीनों कि नहीं यह गालत है कोविट की लडाई में जो नाकामियाबी सरकार की थी सेंट्रल गवर्मेंट की थी वो हम पे लादा जा रहा है मैंने यह कहा कि कॉंग्रेस पार्टी जब लोगडान हुआ डबली एचो समय सब लोग कहते थे कि जो जहां है वहां रहे है वो एक जगा से दूसरी जगा पर नजाए बरना कोरोना शुचके वह सिकार हो जाएगा उसका जीवन को तकलीफ हो जाएगी और उस समय कोरोना किस चाल से चलता है उसका रूप रंग क्या है को पता ही नहीं था दुनिया को लोगडाउन अफरात अपनी तर और एक राज्य लोगडाउन कर रहा है तो दूसरे तो इसलिए नेशन वाइड कुछ करने के आवश्यक्ता बन गई थी यह लोग बूल जाते हैं लोगडाउन पहले से राज्यों ने शुरू कर दिये भारत सरकार ने तो बाद में लोगडाउन का निर्णे करना प जाओ अब उस समय न करते हैं तो हमारे देश के स्रमीकों को दो चार के भाई का वातालों तो साही था दो चार दिन में चीजे समल जाती उनको पर बाद में व्यवस्ताइं खड़ी हो जाती लिए उल्टा किया और पूरी ताकत स्रमीकों के लिए लगानी पड़ी तब जाक में जाकर जाकर के जुपड़ पट्टी में कहा है वीडियो अवेलेबल है कि भी आप जल्दी जाईए और वहां पहुंचिए वहां से आप अपने घर पहुंच जाईए यहां तो लोकडाउन हो रहा है भय पैदा कर दिया है और मैं हमेशा कहता हूं यह भारत की जनता इतन बड़े संकट में दुनिया मानते थी कि हिंदुस्तान का हालत सब्सक्राब होगा और स्वाभा भी था कि इतनी बड़ी जन संक्या हम इस प्रकार से सम्हूं में रहते हैं हमारा जीवन भी सामूहिक होता है और यह बिमारी ऐसी है कि दुरन लपेट लेती है तो हमारे लिए हर प्रकार के संकट थे यह तो मानना पड़ेगा और बिमारी ने दुनिया भर को जिस प्रकार से सम्रूत से सम्रूत देशों को तभा कर दिया है उसकी तुलना में हम बच पाएं तो हम गर्व से कह सकते हैं कि हिंदुस्तान के नागरी को ने जो भी उनके पास संसाधनते उ कभी भी नए रंग रूप के साथ मैदान में उतनाता है और हमारी सीट्यों को चुनाउती देता है हमें हर बार लाइनमिक ववस्ता से नहीं नहीं ववस्ता ही खड़ी करने पड़ रही है और हमें जागरूक रहना पड़ेगा प्रतारमंती जी चुनाव पांच राज्यों में है अब पंजाब की बात करती हूँ तो आपको क्या लगता है कि बीजेपी ने जो अपना एलाइक होया है पंजाब में उसकी वज़े से मतब तीसरी पार्टी आ रही है शायद पंजाब में पहली बार पर बीजेपी कभी अ परिष्ट नेताओं ने उस समय जो नीतिया बनाई जो रणनीतिया बनाई उस समय के लिए बहुत अनिवार्य थी और उसके कारण पंजाब की एकता पंजाब के अंदर फिर से एक बार शांति का माहूल बने पंजाब खुन खराबे से बाहर निकले और मैं मानता हूं कि भा बना पंजाब का ही सुपरिम माना और उसने राजनीतिक जो भी काम्प्रमाइज करने के आवश्यक्ता थी किया वह बहुत जरूरी था इसलिए किया हम पंजाब को खुन-खराबे से बाहर निकलना चाहते थे अम पंजाब को शांति देना चाहते थे और उसके लिए कर होल बनाने में हम बहुत बड़ा पॉजिटिव योगदान दे सके और वो हमने किया और पंजाब को बाहर निकालना में उस संकर से बाहर आए जहां तक राजनीती का सवाल है आज भारतिय जनता पार्टी सबसे अधीक विश्वस्णिय पार्टी के रुप में पंजाब में जनता पार्टी जोइन किया है फिर जो राजनीती के बहुत बड़े महारती हैं ऐसे लोगों ने भी अपने पुराने पुराने दल छोड़कर के भारतिय जनता पार्टी टिकट दे या न दे लेकिन भारतिय जनता पार्टी पंजाब के स्थिर्ता के लिए पंजाब के विक हैं क्याप्टन साथ और जर्ण साथ बहुत पुनाने लोग वहां महारति रहे 30 सक्ते जिनौन के वहां की राससिपक हो दिशा री है यह लोग भारतिये जनता पार्टी को पसंद रहे हैं और इसलिए मैं मानता हूं कि भारतिय जनता पार्टी पहले की तुलनाम है बहुत ही यसस्वी होगी पंजाब के लोगों के जो aspirations कई कारों से हमने भी शायद compromise करकर के अपनी पार्टी का नुक्सान किया हो सकता है कुछ लोगों का भी हुआ होगा लेकिन अब जब हम खुल कर क्या है तो उनका भी होस्ला बुलंद हो गया जो लोग दबे हुए रहे थे वह भी खुल करके हमारे साथ आए हैं हमने किसान को डारिक benefit के लिए हम आड़े रहे हमने केप्टन साब को समझाया केप्टन साब हमारे साथ ते हुँ समय वो मुक्य में तरी से सहमत हुए और किसान को direct benefit transfer हमने किया पंजाब में उसकी खेट के तो आप मैं 1000 से ज्यादा वीडियो निकली है एक मिनिट की वीडियो में देख रहा था मैंने भी कभी दस बाला तो देखी होगी किसान कह रहा है कि मेरा खेट तो उतना ही है मेरी फसल वही है जो मेरे 20-25-30 साल से हम कर रहे है पैदावर भी उतनी है लेकिन मेरे घर में इतने रुपिय पहले कभी नहीं आये जितने मोदी जी की सरकार ने direct benefit transfer का निर्णे किया और किसान को जो माल है उसका पैसा सीधा bank में खाते में उसके जाएगा तो सारे बीचोली गए कट जो होता था वो गया और मुझे मेरा पूरा पैसा मिला यह छोटा किसान आज भारतिये जनता पार्टी का जैजैकार कर रहा है जी आप जब गए थे पंजाब तो आपका काफिला ब्रिज पे अटक गया था और आपने किसी ऑफिशल को कहा कि अपने चीफ मिनिस्टर को कहिए मैं जिन्दा वापस जा रहा हूँ बहुत सा इंवेस्टिगेशन भी चल रही है सेक्योरिटी को लेकर लेकिन उस वक्त आपको कैसे महसूस हुआ था क्योंकि आप पंजाब से पता नहीं कब से जुड़े हुए है मैं इस पूरे नौर से पार्ट से मेरा बहुत निकट नाता रहा है मैं पंजाब में बहुत रहा हूँ मैं पंजाब की मेरा बड़ा नाता रहा है मैं मेरी पार्टी का काम वहां करता था मैं पंजाब के लोगों के जो भीरता है मैंने देखी है पंजाब के लोगों के दिल को मैं जाता हूँ मैं आपको गुधान बताता हूं मैं अपनी पार्टी का काम करता था उस समय तो ये आतंगबाद बड़ी एकदम हालत बड़ी खराब थी शाम के बाद को निकलने पाता था और मैं शाहिद मोगा में थे या तरण तानर में था मुझे अगले स्टेशन पर जाना था लेकिन कार मेरे ड्राइवर दोई थे हम निकले और दुर्भागे से हमारी गाड़ी खराब हो गई रास्ते में हम कोशिश कर रहे ते लिए गाड़ी चल नहीं रही थी तो उसमा एक पुरानी एंबेसेडर मेरे पास थी धक्के भी लगाए कोशिश की तो खेज में दो तिन लोग थे स मिलेगा और नहीं मिलेगा तो जाब यहां तो अभी तो कोई मिलेगा नहीं बहुत दूर-दूर है पिर उन्हों नहीं मुझे कहा को भाई तुम्हें बुरा नहीं लगे तो एक बात करो मैंने क्या है तुम काड़ी यहां छोड़ दो तूम और तुमारे ड्राइवर खेथ म हमारे साथ चलो हमारी वहां जोपड़ी है वहीं खाना खालो रात को रूख जाओ सर्दार परिवार कि जिस प्रकार से उन्होंने मुझे समाला उन्हों का भई कुछ भी हो तुम सुबह जाना अब यहां ही दूख जाओ बादमीन को पता जला मैं तो बाज़पा का कार करता हुआ ठीक है भी तुम भाज़पा के हो कुछ भी हो तुम आज रात मेरे हरू है मैं हरान हूँ जी खेत में उन्होंने अपने जो छोटी सी जगह होती है उसमें रखा मेरा खान को इनकी बश्ता की और सुबह उनका बेटा जाकर एक मिकेनिको लिया आया गाड़ी ठीक ही औ मैंने पंजाब का इदिल देखा है इन सर्दारों के भावों को जानता हूं मैं इतने और मेरे तो गुजरात में मेरे कच्छ में अंदर इतने मेरे परिवार है सर्दार मैं जब लगपत में गुरु गुरुदवारा का भुकम में नुक्षान हुआ था मैं वहां गया देख बनाया दुवारा आज कच्छ के अंदर जो हमारे सरदार परिवार है बहुत पड़ी मात्रा में है खेती करते हैं जब वो इसका बात का बढ़ा है उनके आखों में सांसु आजाता है जी और मैं अभी कुछ दिन पहले भी एक वर्चुल मिटिंग में मैंने उस गुर्द वार अंग्रेजों के जमाने में तो हुआ ही नहीं है ऐसे अनेक काम मैंने देश के कल्यान के लिए हमारे सिख भायों की विर्ता का सम्मान करने के लिए और मुझे गर्व है चुनाव चुनाव की जगा पर है लेकि मैं मानता हूं यह मेरे देश के वीर जवान है मेरे देश के इतना कर सकूंगा मैं करता रहूँगा तो क्या उस दिन आपको ऐसे लगा कि ये राजनीतिक आंदोलन था इसलिए ऐसे हुआ ऐसा है कि इस विशे में मैंने पूरी तरह मौन रखा हुआ है क्योंकि सुप्रीम कौट स्वयम इसको गंभीरता पुर्वक इस बात को देख रही ह मेरा कोई भी वाक्य पूरी जो चल रहा है उस पर प्रभाव पैदा करे या उचीत नहीं है जो भी है सुप्रीम कौट के द्वारा जहां कमीटी निकालेगी जो सत्य होगा देश के सामने आएगा और हमें तब तक इंतजार करना चाहिए आपने दोनों स्पीच में राजसभा में भी और लोकसभा में भी आपने कई बार कॉंग्रेस पर हमला किया और कॉंग्रेस पार्टी कहती है कि आपने राहूल गांधी के जो allegations थे चाहे बेरोजगारी पर हो या भारत चाइना पर हो आपने उसका जवाब नहीं दिया हमला करने वाली भाषा न मैं जानता हूं न मेरी वह प्रकूरती है लेकिन तरक के आधार और तथ्थे के आधार पर सदन में मैं कोई बात बताओं वो मिडिया के लिए गरम-गरम मसाला बनाने के लिए हमरा शब्द उपयोग होता होगा हम हमला नहीं करते हम संबाद करते हैं बाद विवाद भी होता है तोकाटा के भी होती है और वो मिसे मैं बहुत हस्ते हुए इसको स्विकार करता हूं मैं इसके काट मुझे कोई नारज गिरी होते हैं और मैंने हर विशे के तथ्थे दिये हैं हर विशे को तथ्थों के अधार पर बात गी है कुछ विशेओं पर सदन में हमारे विदेश मंत्राले ने विस्तार से कहा है कुछ विशेव पर हमारे रक्षा मंत्राले ने विस्तार से कहा हुआ है और कुछ विशेव पर जरूरी जहां था वहां मैंने भी कहा है और इसलिए इस प्रकार से जो सुनते ही नहीं है जो सदन में बैठते ही नहीं है अब उनकी comment पर मैं जवाब क्या दूँगा? आपने कहा कि आपने मन बना लिया है, सौ साल आप पावर में नहीं आना चाहते हैं, तो मैंने भी मन बना लिया. आपने क्या मन बना है? हमने मन बना लिया है कि अब राष्ट को हम उस बुराईयों की तरफ जाने नहीं देंगे हम देश में जनहीत के लिए जीने वाले जनहीत के लिए जूजने वाले जनता जनारदन के सपनों को पुरा करने वाली व्यवस्ताओं के को ही बनाएंगे उसी को बढ़ाएंगे उसी क कि चलाएंगे जरूर पड़ी के तो उसको सांथ देंगे यहीं हमारा मार रहे का रास्ता हम जो देश को तबही के रास्ते पर ले जाने वाले जितने तरीगे हैं वो नहीं आने देंगे एनाय के साथ बात करने के लिए धन्यवाद तुछ बहुत बहुत धन्यवाद